पेपर में Subject आपको किस ऑर्डर में करना है वो एक फैक्टर पे डिपेंड करेगा। ध्यान से सुनना क्या है वो फैक्टर। शुरू के 30 मिनट, तीन घंटे का आपका पेपर है, शुरू के तीन <clears throat> तीस मिनट यानी कि आधे घंटे सारा गेम सारा गेम वहीं होना है। अगर शुरू के 30 मिनट में आप में कॉन्फिडेंस आ गया कि मुझे तो पेपर आता है, मेरा तो अच्छा जाएगा, तो आपका अच्छा जाएगा। बट अगर शुरू के आधे घंटे में उल्टा हो गया, आपके दिमाग में आ गया यार मेरे को तो आता ही नहीं है, हड़बड़ा गए आप, घबरा गए आप, तो आपका पेपर गया। ठीक है, तो आपको शुरू के 30 मिनट में, ध्यान से समझो, शुरू के 30 मिनट में कॉन्फिडेंस लाना है अपने अंदर कि हाँ मुझे पेपर में क्वेश्चन आते हैं, और उसके लिए आपको सबसे इजी वाला Subject सबसे पहले करना है जो आपको अच्छे से आता हो, और धीरे-धीरे करके डिफिकल्ट की तरफ बढ़ना है। मैं अगर पेपर देने जाता तो मैं सबसे पहले हिंदी करता, रीजनिंग करता, कंप्यूटर करता, उसके बाद मैं pedagogy करता, फिर मैं ईवीएस करता, फिर मैं maths करता, फिर मैं इंग्लिश करता, करंट अफेयर और जीके मैं सबसे आखिर में करता। क्यों? क्योंकि करंट अफेयर और जीके में क्या आने वाला है किसी को कुछ नहीं पता, लिटरली किसी को कुछ नहीं पता। उनको अगर आप सबसे पहले करोगे, हो सकता है आपको पूरे दस में से सिर्फ तीन या चार क्वेश्चन आते हो, आपको लगेगा यार मेरे को तो पेपर में कुछ आता ही नहीं। दूसरी तरफ जब आप हिंदी, रीजनिंग, कंप्यूटर जैसे Subject करोगे, यहां पे आपको मैक्सिमम क्वेश्चन आते होंगे, आपको लगेगा अरे वाह मेरे को तो पूरा पेपर आता है, है ना। तो इस ऑर्डर में करो, आपकी मर्जी है। हो सकता है आपको कोई और Subject बहुत आसान लगता हो, फॉर एग्जाम्पल maths, आप maths पहले कर लो। कहने का मतलब यह है कि जो Subject आपको सबसे आसान लगता है आप वो सबसे पहले करो, उसके बाद उससे थोड़ा डिफिकल्ट, फिर उससे डिफिकल्ट, और वो Subject सबसे एंड में करो जिसमें आपको पता है कि आपको बहुत कम क्वेश्चन आते होंगे। ठीक है, अगर आप ये ऑर्डर फॉलो करोगे आपको शुरू के 30 मिनट में ही कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि मेरे को तो आता है पेपर में बहुत कुछ, मेरा अच्छा जाने वाला और एक्चुअली में अच्छा जाएगा। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है।